अर्थात उसको कहते हैं कि जो कुशल कार्य के लिए अपनी शक्ति लगाता है, कुशल कार्य में जो अपनी शक्ति लगाता है उसी को यहाँ कहा है उद्योग, उत्थानवत्तो, अर्थात वही वीर्यवान पुरुष। तो इस प्रकार ये गाता है। तो हम उद्योगी पुरुष किसको, वीर्यवान किसको कहेंगे? कुशल कार्य के लिए लगाने वाली शक्ति उसको कहा है वीर्यवान। तो हम कुशल कार्य कहाँ लगाते हैं? तो निश्चित ही हम यहाँ ध्यान के लिए बैठे हैं, ध्यान के लिए लगाते हैं। लेकिन ध्यान हम वर्षों से करते हैं, हाँ, लेकिन फिर भी ऐसा लगता होगा किसी को कि ये ध्यान क्यों नहीं लगता, क्यों ध्यान नहीं लगता, कारण क्या है, इतने साल से मैं ध्यान कर रहा हूँ, ध्यान कर रही हूँ, मेरा ध्यान क्यों नहीं लगता है? तो इसके कारण क्या है? तो हमें इसके कारण क्या है कि हम, हमें इसके पहले शील की आवश्यकता है और ध्यान के लिए वातावरण निर्मित करना पड़ता है। अगर हम ध्यान के लिए वातावरण निर्माण नहीं करें तो हमारा ध्यान कैसा लगेगा? तो हमें यहाँ जो हम लोग यहाँ बैठे हैं, ये एक प्रकार की प्रशिक्षण है। यहाँ हम प्रशिक्षित हो रहे। यहाँ क्या कहीं बैठे, कैसे बैठे, घर, अपने घर में जहाँ अपने पास हमें आ, कहते हैं कि वो ऑनलाइन के लिए क्या नेटवर्क होना चाहिए, तो इस प्रकार का हम यहाँ अभी सुविधा नहीं है, क्योंकि कहाँ ऑनलाइन में कभी बंद कमरे में आता नहीं ऑनलाइन नेटवर्क, तो हमें कहीं भी बैठना पड़ता है। तो यहाँ ध्यान साधना करने के लिए जो बैठते हैं तो हम आ, यहाँ व्यवस्था होती नहीं, लेकिन हमें ध्यान अपने हिसाब से अपने सुविधा के अनुसार करना चाहिए और ऐसे वातावरण करना चाहिए बुद्ध के पास में बुद्ध साक्षात हमारे सामने बैठे हैं, ऐसा ये मत समझे कि बुद्ध मूर्ति है, ऐसा समझे कि मैं बुद्ध के पास में बैठा हूँ, बुद्ध के साथ वार्तालाप कर रहा हूँ, बुद्ध बैठे ध्यान में और बता रहे, इस प्रकार का वातावरण निर्माण करना चाहिए अपने। और कभी भी ये वातावरण निर्माण करते हैं तो शील हमारा, शील में वृद्धि होती है, हमारा विचार बदलता है। तो बुद्ध के पास में या जब भी ध्यान साधना में बैठते हैं तो कम से कम अपने को साफ सुथरा बैठना चाहिए। हाँ, अपना जो साफ सुथरा अपना जो शरीर है, अपना सब अच्छा कपड़े पहनकर, जो कपड़े नहीं है अच्छे कोई बात नहीं, तो अच्छे धोकर साफ करके पहनना चाहिए, न कि ऐसे ही कैसे बनियान में आ गए, फार्मिटी उठा लगाए और बैठे, तो इसको कोई फार्मिटी नहीं है, ये ये तो ध्यान कर रहे हैं ना, तो यहाँ अच्छे से बैठना चाहिए अपने। ध्यान साधना के लिए बैठते हैं तो सामने हमारे बुद्ध है, बुद्ध के सामने हम कैसे, एक आधा घर में अगर हमारे यहाँ मेहमान आता है या कोई आता है तो हम कैसे कपड़े पहनकर उसके सामने जाते, क्या ऐसे ही अंडरवियर में या बनियान में जाकर बैठते हैं क्या हम?
या पूछते हैं उसको नमस्कार करते क्या? तो हमें बुद्ध को क्या समझना चाहिए? तो बुद्ध ये हमारे महापुरुष है, ये बुद्ध हमारे कल्याण मित्र है, तो उनके सामने किस प्रकार हमें पेश होना चाहिए, ये पहली बात हमें ध्यान में रखना चाहिए। इसको कहते हैं उत्थानवत्तो सतीमत्तो। सतीमत्तो माने स्मृतिमान, स्मृतिमान होकर, अर्थात हमें स्मृतिमान जागृति पूर्वक हमें हमारा ये वीर्यवान, हम जो वीर्य, जो उत्साह हमारे मन में आना चाहिए, और ऐसा उत्साह कि हम बुद्ध के पास में स्मृति पूर्वक बैठे हैं, कैसे भी नहीं बैठना है तो उससे हमारा ध्यान कैसा लगेगा? हाँ? हमारे मन में क्या, घर में जो बैठते हैं तो हमें एक ऐसा वातावरण निर्माण करके बैठना चाहिए कि आसपास का वातावरण अच्छा होना चाहिए। हाँ, अगर अपने पास फूल है तो फूल से सजाना चाहिए, फूल नहीं तो कोई बात नहीं, अगरबत्ती नहीं कोई बात नहीं है, हाँ, कोई ऐसा नहीं, लेकिन बुद्ध के सामने हम बैठे हैं तो हमें ऐसा समझ कर बैठना चाहिए कि बहुत ही अच्छा हम एक विचारवंत, हाँ, उस बुद्ध विचारवंत, एक गुणवंत ऐसे बुद्ध उनके सामने बैठे हैं तो कैसे, अगर आपने कहीं एक आधा ऑफिसर आता, कोई आता, उसके सामने कैसे करते आप, कैसे बैठते हैं, कैसे जाते, कैसा आदर करते उसका? एक ऑफिसर, जबकि वो शीलवान नहीं होता, हाँ, वो प्रामाणिक नहीं होता, उसके सामने हम ऐसा पेश आते हैं। और बुद्ध, बुद्ध को हम क्या समझते हैं? तो ये आलय में जमा हो जाता है, ये जो है, ये हमारी जो कृतियां जमा हो जाती है, ये खत्म नहीं होती। इसीलिए हमें ऐसा वातावरण निर्माण करना चाहिए अपने आम आस सामने। इसीलिए उठानवत्तो मतलब अगर आप उत्साहपूर्वक बैठना है, अगर आपको ध्यान साधना बैठना करना है तो आपको उत्साह निर्माण करना है और स्मृतिमान होकर, सतीमत्तो माने स्मृति रखकर, हाँ, उठान हो तो सतीमत्तो सूचिकम निस्समकारिनो, और निस्समकारिनो माने विचार करके कार्य करना चाहिए, विचार करके बोलना चाहिए। हाँ, क्योंकि हम, हम कौन है? अच्छा, मैं धम्मचारी हूँ, तो धम्मचारी को ये ध्यान रखना चाहिए कि मैं किसके साथ क्या वार्तालाप कर रहा हूँ। आगे वाला अगर वो कोई चपरासी है तो उसके साथ मैं कैसा वार्तालाप कर रहा हूँ मैं, हाँ, अगर मैं उसके साथ में उद्धत प्रकार का वार्तालाप करूँ, उसके साथ में अगर आ, क्या कहते हैं कि आ, अच्छे से पेश नहीं आऊँ तो मैं धम्मचारी कैसा? मैं धम्मचारी होकर अगर मैं ध्यान नहीं दूंगा कि मेरे आगे ये चपरासी है तो उसके साथ मैं क्या कैसा व्यवहार करूंगा? तो हमें ये क्या कहते हैं, स्मृति रखकर और सूची कमस निस्समकारिनो, निस्समकारिनो का अर्थ विचार करके बोलना चाहिए, विचार करके कार्य कृति करना चाहिए कि हम क्या कह रहे हैं, किसके लिए कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं। हाँ, तो ये नहीं कि बड़े अगर मैं धम्मचारी हूँ तो बड़ा सीनियर धम्मचारी अगर कोई है या बहुत ही माना हुआ धम्मचारी, उनके साथ में मैं बहुत ही हाथ जोड़ के रहूँ, और कोई अगर एक आधा चपरासी अगर है तो उनको अगर मैं आ, उसके साथ में जैसा घर में जब एक जैसा ऑफिस में एक आधा ऑफिसर चपरासी के साथ व्यवहार करता है, ऐसे टाइप का अगर मैं करूँ तो मेरा धम्मचारी होने का मतलब क्या है? तो इसीलिए हमें ध्यान रखना चाहिए कि ध्यान साधना में उतरने के लिए हमें ये छोटी छोटी बातें जरूर है। तो ये बुद्ध के सामने बैठ कर ही हमारे मन में जब बात आती है कि ये बुद्ध है, तो तब हमारे मन में क्या आता है, उत्साह निर्माण होता है और स्मृति स्मृति पूर्वक हम उसके सामने बैठते हैं। और कोई भी अगर आगे वाला है तो उसको इंसान है ये देखना है, ये मनुष्य है, ये भी एक इसमें यूनिक आदमी है, हाँ ये छोटा आदमी है या बड़ा आदमी ये न देखते हुए ये मनुष्य है, सर्व मनुष्य समान है। बुद्ध हाँ, बुद्ध की जो शिक्षा है कि सर्व मनुष्य समान है, हाँ तो अगर ये है तो ये चपरासी हो या आ, हो सकता है वो सहायक हो या धम्म बंधु हो या धम्म मित्र हो, हाँ, या धम्मचारी हो, तो एक दूसरे का अगर हम आदर करेंगे तो हमारे मन में जो सही मायने से ध्यान साधना के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वरना हम अगर हमें पदवी मिली, अगर हमें ये कुछ मिल गया, आ, केसा मिला, तो केसा का उपयोग कैसा करना चाहिए। आ, ऐसा ही हुआ था कि सम्राट अशोक के समय में साठ हजार भिक्षुओं को निकाल दिया सम्राट अशोक ने। ऐसे ही ऐसे ही भिक्षु इसमें प्रवेश कर गए थे खाली मात्र मान सम्मान के लिए, खान पान मिलने के लिए। हाँ कोई धम्म का कोई ज्ञान नहीं था, कोई धम्म, कोई क्या धम्म है, क्या धम्म कैसा पढ़ा, ये कोई नहीं था। खाली हमें दान मिलना चाहिए, पैसा मिलना चाहिए, इज्जत मिलना चाहिए, शोहरत मिलना चाहिए, मान सम्मान मिलना चाहिए, इसीलिए भिक्षु बने थे। और जब पता चला उनको, सम्राट अशोक के गुरु को, मोगली पुत्र तिष्य को, और उन्होंने जब चाचनी की परीक्षा ली तो ऐसे भिक्षु निकल गए उसमें कि उनको सम्राट अशोक को निकालना पड़ा। और वही कारण हुआ, जब उनको निकालना पड़ा तो वही उनका एक द्वेष उनके मन में रहा, वही द्वेष पनप पनप कर आगे चलकर वो सारा पुष्यमित्र शुंग आकर सारा वो नाश करता है। इसी प्रकार अगर ये ऐसा रहा तो धम्म का ह्रास हो सकता है। इसलिए हमें मूर्ति रखना चाहिए कि कल क्या होने वाला है। अगर मैं आज मेरा व्यवहार अगर गलत होगा तो कल क्या होगा, मेरा तो नुकसान होगा ही होगा, लेकिन मेरे जो साथ में जो आने वाले जो धम्म बंधु है, भगिनी है, मित्र है, हाँ, इनका क्या होगा? उनको लगा अरे ये कैसा है यहाँ। इसी प्रकार हमें उठानवतो सतीमतो सूची कमस निस्सम कारिनो, हाँ, तो अर्थात विचार करके कर्म करना चाहिए, बोलना चाहिए और सूची कर्म माने ऐसे सूची मतलब ऐसे पवित्र कर्म की तरफ़ बढ़ना चाहिए। पवित्र कर्म, सूची कर्म माने पवित्र कर्म की तरफ़ बढ़ना चाहिए, क्योंकि हम कुशल कर्म किसको कहते हैं, अकुशल कर्म किसको कहते हैं, इसका हमें अभी ज्ञान हो चुका है। इसलिए हमें कैसे कर्म करना चाहिए? सूची कर्म निस्सम कायनो। फिर कहते संयमत धम्म जीवनो, इसको धम्म जीवन कहते हैं, बुद्ध कहते हैं। बुद्ध कहते हैं इसको धम्म जीवन कहते हैं, इसको धम्म का पालन करने वाला पुरुष कहते हैं। किसको? कि जो उत्साह पूर्वक जागृति पूर्वक हाँ विचार करके बोलने वाला, कर्म करने वाला, ऐसा स्मृतिमान जागृति पूर्वक रहने वाला और पवित्र कर्म कर्म करने वाला जो होता है, वो सही मायने से धम्म जीवन जी रहा है। हाँ इसलिए कहते हैं संयम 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 माने नियंत्रित जीवन अपना, जिसने जीवन जो है नियंत्रित किया है, अपने इंद्रियों को नियंत्रण, नियंत्रित किया है और वो धम्म जीवन जी रहा है और ऐसे आदमी की अपमत्त, ऐसे जागृति पूर्वक आदमी की, अपमत्त माने जागृति पूर्वक, ऐसे जागृति पूर्वक धम्म का आचरण करने वाले संयमित पुरुष की कीर्ति दिन पे दिन बढ़ती है, बढ़ते ही जाती है, बढ़ते ही जाती है। हाँ ऐसा ये धम्म पद का अर्थ होता है। अर्थात ये धम्म गाथा, धम्मपद की गाथा कहती है कि हमें कैसा वातावरण निर्माण करना चाहिए ध्यान साधना के लिए हाँ और ऐसे कर्म नहीं करना चाहिए कि जिस कर्म से हमें नुकसान हो। हाँ नतंग कमंग कतंग साधु यंग कत्वा अनुतपति, बुद्ध कहते हैं। क्या कहते हैं? नतंग कमंग कतंग साधु यंग कत्वा अनुतपति यस्स अक्षुमुखोरोदंग विपाकं पटिसेवती। पटिसेवती अर्थात विपाक होता है, परिणाम होता है। अगर हम अच्छे कर्म करते हैं तो उसका अच्छा परिणाम होता है। तो या कहते हैं नतंग कमंग कतंग साधु, जिस नतंग कमन माने कर्म ऐसा मत करो जिससे आपका, आपको पश्चाताप करना पड़े। हाँ क्या कहते हैं, ऐसे कर्म मत करो जिससे आपको पश्चाताप करना पड़े, ऐसे कर्म ही मत करो। नतंग कमंग कतंग साधु, साधु माने भला, तो अनुतपति जिससे तपना माने पश्चाताप करना, सोचना, पश्चाताप करना, रोना, हाँ कोई कार्य करते ना फिर हमें पश्चाताप आता है, फिर शोक करते हैं हम। तो ऐसा कर्म ही क्यों करे कि जिससे हमें शोक करना पड़े, पश्चाताप करना पड़े? बुद्ध ऐसा कहते हैं। हाँ तो इसीलिए हमें ध्यान देना चाहिए। तो ध्यान ये देना चाहिए कि हम कैसे बैठना चाहिए, कैसे बात करना चाहिए, किसके साथ कैसा बात करना चाहिए। ये व्यवहार अगर हम सीख जाते तब हम ध्यान में उतरते, और ध्यान हमारा इसलिए नहीं होता। बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट रहती है कि ध्यान नहीं होता। क्यों नहीं होता ध्यान?
क्योंकि हम ध्यान में सात सालों साल करते हैं तो भी हमारा ध्यान इसलिए नहीं होता कि हम शील में ज़्यादा ध्यान नहीं दिए, हमारी स्मृति का विकास ही नहीं हुआ, हमारा प्रज्ञा का विकास ही नहीं हुआ, और इसीलिए हमें फिर शंका आती, कुशंका आती है, और कुशंका आने के बाद में फिर हम पीछे जाते, जो अधोगति की तरफ जाते, और फिर छोड़ देते रास्ता, हाँ, और रास्ता छोड़ने के बाद में और हमें पता नहीं चलता, हमें पता नहीं चलता। और कभी-कभी तो अरहत लोग रहते हैं, अरहत जिसको कहते हैं, वो भी उपासक का आदर करते हैं। सारिपुत्र, सारिपुत्र इतना अरहत था, धम्म सेनापति था, बुद्ध का प्रधान शिष्य था, लेकिन इतना, इतना नरम, इतना अच्छा प्रामाणिक होने के बाद भी वह, इतना सरल होने के बाद भी वह दूसरे का इज्जत करता था। कभी भी उसने इतना घमंड नहीं किया, अहंकार नहीं किया कि मैं बहुत बड़ा हूँ। हमें तो छोटी-छोटी बात में अहंकार आता है और अहंकार में जाने के बाद में हम हमारा नुकसान कर देते हैं। इसीलिए पश्चाताप ही नहीं करना पड़े कहते हैं। एक पहलवान था बहुत बड़ा, और वो पहलवान इतना नाम था उसका कि वो युद्ध में बड़ा निपुण था, उसको राजा ने सेनापति बना दिया और बहुत ही माहिर लाठी चलाने में, तलवार चलाने में, तलवारबाजी, लाठ लाठी काठी जो लाठी चलाते हैं उसमें, और सभी पहलवानी में भी निपुण था, बहुत ही चारों तरफ से वो निपुण था, ऑलराउंडर कहते जिसको हम, नहीं क्या। ऐसा वो एक पहलवान जब घर में आ रहा था तो घर में आकर उसने जैसी कुंडी खोली दरवाजे की और वहाँ चबूतरा में वो जूता उतार कर निकाल ही रहा था, तो वहाँ एक चूहा था वो चबूतरा पे। चूहा देखा तो इसको हंसी आ गई, अरे चूहा चबूतरे पे, जिसमें वो जूता निकाल कर रखने, जूता ऐसा पैर रखेगा चबूतरे पर और जूता के लेस खोलने के लिए, तो वहाँ वो बैठा है चूहा छोटा सा, चबूतरा है ऐसा थोड़ा, तो इसको लगा कि चबूतरे में है, तो उसने ऐसा थोड़ा सा ऐसा कर दिया तो चूहा वहाँ हटा ही नहीं, हटा ही नहीं, तो उसने पैर से ऐसा और धक्का दिया तो चूहा वहां से थोड़ा सा जगह हटकर थोड़ा सा बाजू में हो गया। इसको बड़ा हंसी आ गई, अरे चूहा बड़ा ढीठ है, बड़ा बड़ा आ, ये मतलब डरता ही नहीं, डरपोक नहीं है चूहा। फिर उसकी तरफ और पैर करता है तो चूहा और उधर थोड़ा जाता है। फिर उसको ऐसा लगा अरे ये चूहा मुझे ऐसा समझ क्या समझ रखा, और फिर फिर उसको ऐसा लात ले मारने के लिए करता है लात से, जैसा ऐसा लात से मारता है तो चूहा यहाँ से थोड़ा सा इधर खसक जाता है और ये लात इधर आ जाती, चूहा इधर आ जाता है। उसको लगा, अरे फिर चूहा नहीं गया, फिर लात उठाता इधर रखता चूहा इधर आ जाता है। इस प्रकार फिर उसको ये जो मजाक मजाक करते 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 उसके अंदर ईगो निर्माण होता है। हाँ, छोटा सा चूहा और मैं इतना बड़ा सेनापति और ये चूहा निकल नहीं रहा। फिर चूहा लात मार जोर से मारता तो इधर मारता तो इधर जाता है, इधर जाता तो इधर, ये चूहा इधर के उधर होता है लेकिन भागता नहीं।
और ये फिर रोल, लात पर लात, ये लात मारने को फिर ये लात थक गई तो दूसरी लात मारता है, लेकिन चूहा इधर ऐसा होता है तो इधर के बाद इधर आता है तो लात इधर मारता है। अब उसको गुस्सा आता है तो फिर उसके बाद में हाथ से, हाथ ऐसा करता है वो, और हाथ से ऐसा मारता है, निशान बनाकर जैसा ही मारता है तो चूहा थोड़ा सा इधर खसक जाता है, फिर खसका, फिर उसको गुस्सा आ गया और ईगो बढ़ते जा रहा, अरे ये चूहा इतना सा छोटा मेरे को इतना इतना तंग कर रहा, फिर इसको इधर मारता है, फिर इधर जाता है, इस बार हाथ ही थक जाता है उसको, ऐसा ऐसा करके चूहा इधर से उधर, इधर से उधर होता है, और फिर निकालता है तलवार, और तलवार निकालता है, आप तो तेरे को काट के टुकड़े कर देता हूँ, और जैसे तलवार मारता है चूहा थोड़ा सा खसकता है, मार, फिर इधर से मारता है तो इधर थोड़ा सा खसकता है, इस प्रकार चूहा चबूतर की इधर की उधर, इधर की उधर खसकता है, लेकिन चूहा नहीं मरता उस, आखिर थक गया वो चूहा वैसा का वैसा रहा, और फिर उसके मन में घबराहट आती है, अरे बाप रे, हाँ चूहा, ये चूहा जो है चूहा नहीं, ये जादूगर है कोई ना कोई। और फिर डरने लगा उस चूहे को, और उसको इतना डर लगने लगा कि नहीं बाबा ये चूहा है, अब ये सचमुच में जादूगर है, मैं तो इतने बड़े लोगों को मार दिया हूँ और ये चूहा। तो आदमी की ऐसी दशा होती है। हम्म, आदमी इतना ईगो में जाता है, इतना इतना गुस्से में जाता है, क्यों जाता है? कि उसको अंदर अहंकार रहता है, मजाक से शुरू करता है, हाँ, चूहे को मजाक समझता है, छोटा सा समझता है। ऐसे ही हम ऐसी गलतियां करते हैं, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि हम बहुत बड़े हैं, हाँ, बड़ा कोई नहीं, सब बराबर, धम्मचारी हो, धम्म मित्र हो, धम्म सहायक हो, लाइन में लगे हैं, सभी लाइन में लगे हैं। अगर आपने रेलवे के लाइन में लगते टिकट निकालने के लिए, तो आप अगर पीछे नंबर है तो ये मत समझे कि मैं पीछे हूं तो मेरा नंबर नहीं लगेगा, आप धीरे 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 आगे आओगे और वो टिकट लोगे। ऐसा ही बुद्धत्व की टिकट आपकी पीछे जरूर है, लेकिन एक दिन अगर लाइन में लगती है तो टिकट मिल जाएगी आपको। अगर आप नर्वस होकर उधर के उधर जाना चाहोगे तो टिकट नहीं मिलेगी। अगर आपको लगे बहुत लंबी लाइन है मैं चला जाऊंगा, हाँ, तो वो आपकी, आपकी सोच है, क्योंकि सूची कम्मस निस्तमकारिनो, तो आपको यहाँ पेशेंस रखना पड़ता है। और ये समझना कि वो जो पहला टिकट में जो दरवाजे में खड़ा है टिकट गेट पर, उसको टिकट मिल रही तो उसको टिकट मिल रही तो उसका नंबर पहले लगा है, इसकी बात नहीं, तो मेरी भी नंबर लग सकता है, क्योंकि मैं भी धीरे धीरे एक के पीछे एक। तो लाइन में सभी है, धम्म सहायक, धम्म बंधु, धम्म मित्र, ये सब लाइन में बैठे। अगर उनको लगता है कि मुझे भी धम्मचारी बनना है, और धम्मचारी नहीं मुझे भी श्रोतापन्न बनना है, तो मुझे निश्चित ही बनना है, भला ही मेरा नंबर पीछे है, लेकिन मैं एक दिन नंबर लगा सकता हूँ। लेकिन इसलिए आगे वाले ने खुश नहीं होना चाहिए, उन्होंने ये सोचना चाहिए इनको भी जाना है, उस बुद्धत्व के गाड़ी में बैठना है, और ये भी जाने वाले हैं, ये भी धम्मचारी बनने वाले हैं तो ये कभी इन्हें कहना चाहिए कि ये छोटा है और ये बड़ा है। सबका नंबर लगेगा, लेकिन जिसको जब समझ आया वो वहाँ से शुरुआत करता है और वो समझ बढ़ाने के लिए हम ये प्रशिक्षण देते हैं। लेकिन हम घमंडी, हमें थोड़ा सा लगता है कि मैं बन गया हूँ, बन गया, बन गया हूँ, तो इसके लिए हम अब उसके लिए क्या कर सकते हैं? तो वो चूहे के समान गति हो सकती है, हार जाता है आखिर। और हारने के बाद में फिर दौड़ता है बाहर जाकर, अरे बाप रे, अरे बाप रे, बाप रे, जादूगर है, घर के अंदर जादूगर है, घर के अंदर जादूगर है, चला। लोग बोलते हैं अरे पहलवान को क्या हो गया, सेनापति को क्या हो गया, पता क्या हो गया सेनापति जी, नहीं वो चूहा है वो जा ही नहीं रहा। चूहा, फिर लोग देखने से भीड़ आती है, फिर कहते कोशिश तो चूहा इधर से उधर नहीं होता, इधर से उधर, फिर और सब लोगों को भी लगने लगा अरे ये चूहा है। फिर एक मुखिया आता है उनके, बोलते हैं मैं बताता हूँ इसका इलाज। बोले ऐसा क्या? बोले जाकर ऐसा करो, जहाँ कहीं बिल्ली होगी बिल्ली को लेके आओ। और जब वो बिल्ली को कोई पकड़ के लाता है और जैसी ही बिल्ली को देखता है चूहा भाग जाता है। इस प्रकार पहलवान भी समझ में आता है कि मैंने जो कुछ अभी तक किया तो जो चूहा है वो बहुत समझदार है, यूनिक है वो चूहा, उसने जान, उसको कितना ट्रेनिंग लिया होगा चूहे ने, है ना, तो उसकी जान उसने ऐसा लगा कि ये बिल्ली से जान नहीं बच सकती, तब भाग गया वो चूहा। हाँ, तो उसको मालूम है कौन मेरा दुश्मन है कौन नहीं। तो इसी प्रकार हमें भी पता चलना चाहिए हमारे दुश्मन कौन है और हमारे दुश्मन हमारे अंदर के शत्रु है, हाँ, हमारे कर्म है, और इसीलिए इस कर्म पर हमें काम करना चाहिए। और इसीलिए कहते हैं कि पश्चाताप करने के पहले, हाँ, क्या करना है, पश्चाताप करने के पहले ऐसा कर्म करो कि जिससे आपको पश्चाताप न करना पड़े। फिर दूसरी गाथा कहते हैं कतंग कमंग, हाँ हाँ, नतंग कमंग कतंग साधु यंग कत्वा अनुतपति यस्स अस्सु मुखोरोधं, यस्स अस्सु मुखोरोधं विपाकं पटिसेवती। विपाक माने परिणाम का ध्यान रखना चाहिए हमें, कोई विपाक माने परिणाम, तो परिणाम क्या होने वाला है ये अगर हम हमारे सामने रखते हैं तो निश्चित ही हम अपने लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। इसलिए हमारा आसपास का वातावरण अच्छा रखना चाहिए, पूजा स्थान अच्छा सजाना चाहिए और एक आधी गाथा लेना चाहिए, महामंगल सूत्र या कोई भी, और मनन करना चाहिए। बुद्ध हमारे सामने बैठे हैं ऐसा करके बुद्ध हमें संदेश दे रहे, आदेश दे रहे, हमें उपदेश दे रहे कि इस प्रकार करो, अपने मन में ऐसा भावना निर्माण कर उनके सामने आंख जैसे बैठ के वो बंद करके बैठते, इसी प्रकार बैठना चाहिए। और धीरे धीरे फिर मन में लगेगा बुद्ध जब जब सिद्धार्थ गौतम थे तो उन्होंने धम्म अपना बुद्ध तो प्राप्त किया, तो और उन्होंने कहा कि हर कोई बुद्ध बन सकता है, तो मैं भी बुद्ध बन सकता हूँ। फिर ये प्रेरणा आपको वहां से लेना चाहिए। फिर आप संकल्प करके बैठते हैं तो तब आपका ध्यान लगता है। और इसी प्रकार धीरे धीरे हम ध्यान अवस्था में जाते हैं और फिर हम ध्यान में जो आनंद आता है जैसे जैसे ध्यान करने के लिए, जो सालों से ध्यान नहीं किया वो आपको एक दिन में घटित हो जाता है।
हाँ दूसरे दिन में घट जाता है। इसलिए कहते हैं ना कभी कभी अरहत हो गए, क्यों हो गए, सोतापन्न क्यों हो गए, कि उनको तब समझ में आ जाती बात। और हमें लगता है कि इतने साल से हम बैठे, हमको कोई औरत नहीं मिला। तो इसलिए हमें कम से कम श्रोतापन्न तो बनना चाहिए। तो इसलिए हमें ध्यान साधना आवश्यक। और ये ध्यान साधना हम यहाँ करने वाले, चार चरणों में करने वाले। तो यहाँ खाली हम प्रैक्टिस करा रहे, प्रशिक्षण दे रहे हैं। तो आप यहाँ खाली प्रशिक्षित होने के लिए आ, अपना मनन करें कि मुझे किस प्रकार ध्यान करना है। हाँ चार चरणों में अगर ध्यान करते तो इसलिए रखा है ये तो ये हम यहाँ प्रशिक्षित हो रहे और यहाँ अगर हमारी अच्छी प्रशिक्षण हो गया तो हम घर में जब भी हमें समय मिलता, अच्छा समय सुबह का समय होता है, लेकिन आपको जब समय मिलता तब ध्यान कर सकते। इसके लिए कोई ऐसा नहीं है कि आप चौबीस घंटे में अगर आप समय निकाल कर कहीं बैठते हैं तो ध्यान साधना आपके वातावरण निर्माण करना चाहिए। वातावरण निर्माण नहीं किया, बैठना है फार्मेटी वाले तो रूटीन हो जाएगा, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ लेकिन हमें ऐसा वातावरण अगर नहीं होता तो भला ही ध्यान वहाँ नहीं करे, लेकिन अपना जो सुविधा के अनुसार ध्यान करे और वैसा वातावरण निर्माण करे कि हम अब ध्यान के जो जो एक आचार्य असंग थे, आचार्य असंग ने जैसे बारह वर्ष तक वो ध्यान करने गए, लेकिन बारह वर्ष वो प्रयास किए, हम तो कुछ भी साल नहीं किए। हाँ उन्होंने बारह वर्ष तक प्रयास के लिए ध्यान नहीं लग रहा था उनका, लेकिन अगली बार में तो बारहवें साल में जब गए तो उनको ध्यान कैसा लगा वो अगली बार हम जब बताएँगे तब बताएँगे। तो आचार्य असंग की कहानी बड़ी मज, मजेदार है। उन्होंने कैसा ध्यान किया, कैसा वो बुद्धत्व की तरफ गए और उन्होंने योगाचार का, विज्ञान का कैसा विकास किया, हम अगली बार देखने की कोशिश करेंगे थोड़ा सा। तो बहुत ही अच्छी बात है कि आप अभी तैयार हो जाइए और नर्वस मत होइए कि मुझे ध्यान नहीं लगा, ध्यान लगेगा तो ध्यान लगेगा तो अपना मनन करना है, किसी कोई ऐसा प्रसंग याद करना है बुद्ध का या बाबा साहब का या पूज्य भंते उर्गेन संघ रक्षिता, उनके चेहरे में देखिए कितनी रौनक भंते जी के। हाँ, इस प्रकार उन लोगों ने ध्यान किया तो मैं भी ध्यान कर सकता हूँ। ये।